जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका इस mth mantri चैनल पे। तो जैसे कि आपको पता है कि सत्रह तारीख में जो है पुलिस के एग्ज़ाम हुए हैं, जिसमें दो शिफ्ट के एग्ज़ाम हो चुके हैं और आज अठारह तारीख का एग्ज़ाम हो रहा है। तो दो शिफ्ट के एग्ज़ाम्स के एनालिसिस के अकॉर्डिंग जो भी स्टूडेंट्स पढ़ने वाले थे, मेहनती थे, उनके अकॉर्डिंग्स यानी उनके नंबरों के अकॉर्डिंग आपको मैं UP police का कट ऑफ बताने जा रहा हूँ। तो जैसे कि आपको पता है कि सत्रह तारीख को फर्स्ट शिफ्ट और सेकंड शिफ्ट दोनों तो हुआ, बहुत बढ़िया हुआ। जीएस और हिंदी का लेवल एकदम बिल्कुल नॉर्मल था, मैथ भी ठीक था, चार पांच क्वेश्चन मैथ के थे जो कैलकुलेटिव थे। और बात रही रीजनिंग की, तो रीजनिंग के कुछ क्वेश्चन ऐसे थे जो सबके बस की बात नहीं थी, जैसे कि पाँच छः क्वेश्चन ऐसे थे जो कोई नहीं किया होगा, और बीस या तेरह, हाँ लगभग बीस क्वेश्चन ऐसे थे जिसमें थोड़ा सा अगर आप दिमाग लगाएंगे, पढ़ेंगे तो आपसे हो जाएगा, लेकिन पढ़ते ही आपको टाइम जो है ना ज़्यादा खर्च हो रहा था, तो टाइम टेकन क्वेश्चन था। तो एग्ज़ाम लगभग सब पास हो जाते हैं अगर समय थोड़ा सा अगर और दस बीस मिनट मिल जाता तो। लेकिन इसमें समस्या ये थी कि टाइम टेकन क्वेश्चंस डाले गए थे, तो उनके अकॉर्डिंग जो है ना कट ऑफ जो है ना टाइम टेकन यानी टाइम ख़त्म कर दिए तो आगे क्वेश्चन कहाँ करेगा बच्चा। जो है ना जो रीजनिंग के क्वेश्चन थे डिसीजन लेने वाले, पुलिस उप निरीक्षक बना रहा था बार बार, सभी समस्याएं आपके सामने रख रहा था, तो वो वाले क्वेश्चन जो है ना चार चार लाइन के थे, तो कम से कम पढ़ने में ही एक या दो मिनट लग रहे थे। तो कल की शिफ्ट के दोनों शिफ्टों के अनुसार जो है ना जनरल की कट ऑफ जो है ना, जनरल में जो है अदर स्टेट के भी बच्चे आ गए हैं, तो जनरल की कट ऑफ थोड़ी हाई जाने वाली है क्योंकि अदर स्टेट से बच्चे ज़्यादा आ गए हैं। तो जनरल की कट ऑफ सौ से एक सौ पाँच क्वेश्चन, यानी या तो सौ पे भी हो सकता है, एक सौ एक पे भी हो सकता है, एक सौ पाँच मैक्सिमम है, इससे ज़्यादा नहीं जाना चाहिए। कल के दो शिफ्टों के एनालिसिस के अनुसार जनरल की कट ऑफ एक सौ पाँच क्वेश्चन जिसके हैं उसका हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन होगा। उसके बाद ओबीसी में नाइन्टी फोर से लेकर के और हंड्रेड के अप्रॉक्स, मतलब नाइन्टी फोर से लेकर के हंड्रेड के अप्रॉक्स इसका होगा, उसका होना चाहिए। दो शिफ्टों के एनालिसिस के अनुसार, यानी कल के दो शिफ्टों के एनालिसिस के अनुसार उसका ओबीसी में हो जाना चाहिए। महिलाओं का थोड़ा सा उनसे दो चार नंबर कम रहेगा, यानी नब्बे से चौरानवे के बीच महिलाओं का कट ऑफ रहेगा। उसी प्रकार जो महिला का कट ऑफ रहता है उन्हीं के अप्रॉक्स आसपास एस सी एस टी का रहेगा, यानी उनका भी कट ऑफ नब्बे के आसपास ही रहेगा। तो इस तरह से आप लोगों का कट ऑफ क्लियर हो जाता है। आप लोग भी कमेंट में बताइए आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं काट पीट के, जिससे कि एक आंकड़ा नया बन सके कि नया कट ऑफ कितना जा सकता है। और आज का पेपर हो ही रहा है अठारह तारीख का, तो ऑल ओवर जो है ना कट ऑफ यही रहने वाली है। अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो समझ ही गए होंगे, पेपर जो दिया है मिलाया है उसको पता ही होगा कितना है। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर।